हरिओम, आप लोगों का Maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में एस और डी का लोगो कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, पहले टेक्स्ट टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करो आप, क्लिक करके इसको क्या है एस और डी टाइप किया मैंने, कैपिटल में टाइप किया है मैंने। सो इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, समझो अभी इसका फॉन्ट का जो स्टाइल है इसको चेंज कर लेता हूँ मैं। सो इसको चेंज करके अभी इसका जो साइज़ है इसको एक 200 दिया मैंने। अभी देखो इन दोनों को मुझे सेपरेट करना है तो उसके लिए कंट्रोल के प्रेस करता हूँ। कंट्रोल के प्रेस करने से क्या हुआ है, ब्रेक हुआ है। अभी यस को क्या है थोड़ा बोल्ड कर लेता हूँ, बोल्ड किया मैंने। अभी इसको आप क्या करो, कन्वर्ट टू कर्व करो। कंट्रोल क्यू बोलने से देखो ये कन्वर्ट टू कर्व हुआ है। इसी तरह क्या है डी को भी कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। कन्वर्ट टू कर्व करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो नोड है इस नोड को होल्ड करके यहाँ पे ड्रैग करता हूँ। अभी देखो इधर क्या है एज करके दिखा रहा है, इधर क्या है मिड पॉइंट करके आ रहा है, लेकिन इधर देखो आपको थोड़ा गैप छोटा लग रहा है तो इसलिए अभी इसको और थोड़ा ऐसे सामने लेता हूँ मैं। सो देखो अभी ऐसा आ गया, आपको जितना चाहिए वैसे आप इधर सेट कर लो। सो अभी इसको मुझे क्या करना है, सिर्फ आउटलाइन क्रिएट करना है। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके अभी क्या है इधर माउस ब्लैक में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ। तो अभी देखो इस फॉन्ट को क्या है एक आउटलाइन आ गया अभी। अभी देखो इसका जो फिल है इसको रिमूव करना है मुझे, तो इधर क्रॉस मार्क पे क्लिक करता हूँ तो देखो अभी इसका फिल क्या है रिमूव हुआ अभी। अभी देखो इसमें क्या है मुझे कुछ गैप्स क्रिएट करना है, तो उसके लिए यस को सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ इधर शैडो टूल में क्या है कंटूर करके टूल है, इसमें आता हूँ। इसमें आके इधर आप क्या करो प्रॉपर्टी बार में इधर आउटसाइड कंटूर करके है इसको क्लिक करता हूँ मैं। तो देखो भी ऐसे आउटसाइड आ गया। अगर आप चाहे तो इसका थिकनेस क्या है ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी के लिए इसको क्या है पॉइंट सेवेंटी फाइव एम एम रखा है मैंने, और इसका जो कंटूर स्टेप है वन है, इसको कम ज़्यादा करके आप चेक कर लेना, लेकिन अभी के लिए क्या है वन स्टेप रखा है मैंने। इसी तरह डी को भी लेता हूँ मैं, डी को सिलेक्ट करके इधर भी क्या है आउटसाइड करो आप। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी करो आप, तो एक ग्रुप हुआ है। अभी इसमें देखो मुझे क्या है कलर फिल करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल के अंदर इधर क्या है स्मार्ट फिल करके है इसको लेता हूँ। इधर क्या है स्पेसिफाई करके है, यानी कलर आप स्पेसिफाई कर सकते हैं। सो इधर आके अभी मैं क्या करता हूँ इस ग्रे को थोड़ा डार्क करता हूँ। डार्क करके अभी क्या है इधर क्लिक करता हूँ मैं, तो देखो अभी ऐसे फिल हो रहा है। फिल यानी एक सेपरेट ऑब्जेक्ट बनता है। स्मार्ट फिल से क्लिक करने से क्या हो गया है सेपरेट ऑब्जेक्ट बन गया। सो इसी तरह क्या है फिर से स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करता हूँ मैं। अभी यहाँ पे भी क्लिक करता हूँ, इस पोर्शन पे भी क्लिक करता हूँ, ऐसे क्लिक किया मैंने। सो इतना होने के बाद अभी देखो यहाँ पे भी आपको क्लिक करना है। सो इतना करने के बाद अभी देखो ऐसे आउटसाइड से ऐसे क्लिक करके ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करने से जो भी ऑब्जेक्ट ये बना है वो सब क्या है ऐसे सेलेक्ट हुआ है। अभी इसको क्या है वेल्ड कर लेता हूँ।
वेल्ड करने से देखो ये क्या हुआ है, सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी इसी तरह क्या है, मुझे डी भी क्रिएट करना है। डी के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से स्मार्ट फिल में आता हूँ, आके इधर क्लिक करो आप, यहाँ पे भी क्लिक करता हूँ। सो अभी देखो यहाँ पे भी आपको ऐसे क्लिक करना है। सो इतना क्लिक करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्या है आउटसाइड से यहाँ से ड्रैग करता हूँ, यानी यस को बाहर रखा है मैंने। सो ऐसे ड्रैग करके सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इसको भी आप क्या करो, वेल्ड करो, तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी ये डी सिलेक्टेड है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए यस को भी एक बार क्लिक करता हूँ मैं, क्लिक करके इन दोनों को क्या है यहाँ पे साइड पे लेता हूँ। तो देखो भी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है एक डार्क शेड देता हूँ, समझो अभी इसको एक ब्लैक शेड दिया मैंने। अभी इसको क्या है एक रेड शेड देता हूँ मैं। सो रेड शेड दिया मैंने। अभी इन सबको सेलेक्ट करके अगर आपको आउटलाइन रिमूव करना है तो क्रॉस मार्क पे माउस राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोलो आप। तो देखो अभी ये क्या हो गया, अभी एस डी का लोगो बन गया। अगर आप चाहे तो इसमें इनर शेडो वगैरह दे के आप इसको और भी क्रिएटिव बना सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।